गुड इवनिंग ट्रेडर्स, कल 19th of December Monday Nifty और बैंक निफ्टी के की लेवल्स देख लेते हैं। 18,260 के लेवल्स जब तक इंटैक्ट हैं मैं बाइंग ऑन डिप्स या इनफैक्ट स्कैल्पिंग की सलाह दूंगा। अगर हम 18,350 के ऊपर निकलते हैं तभी कुछ मेजर बाइंग की गुंजाइश बनती है। अगर मैं सेल करने की सोचूंगा भी तो 18,240 के लेवल्स जब तक ब्रेक नहीं होते मैं तब तक सेल की कोशिश नहीं करूंगा, यानी पुट साइड जाना पसंद नहीं करूंगा। अगर हम निकलते हैं 18,350 के ऊपर तो एक मेजर बाइंग की गुंजाइश बनती है 18,410 एंड फर्दर 18,450 के लेवल्स के लिए। बैंक निफ्टी की अगर हम बात करते हैं तो जब तक 43,100 का लेवल इंटैक्ट है मैं बाइंग ऑन डिप्स की सजेशन दूंगा। और अगर सेल करना चाहें यानी ऊपर की तरफ अगर कोई सेलिंग सेटअप बन रहा है तो भी मैं सेल साइड के लिए स्कैल्पिंग की सलाह दूंगा, क्योंकि ज़्यादा बड़े टारगेट्स आपके पास नहीं है। मेजर सेलिंग 43,000 के नीचे ही बनती है, यानी 43,000 के नीचे अगर निकलते हैं तभी कुछ मेजर सेलिंग बनती है। उससे पहले 43,000 का राउंड फिगर एक सपोर्ट देगा और हमारे पास प्रीवियस डबल बॉटम भी है। अगर हम 43,340 के ऊपर निकलना शुरू करते हैं तो बैंक निफ्टी में एक मेजर बाइंग की गुंजाइश बनती है for the target of 43,440 and later on for the target of 43,500, 550। अगर सेल करना हो ऊपर के लेवल्स पर तो मैं एट ई एम ए के ब्रेक होने का ही वेट करूंगा। इनफैक्ट अगर डबल टेस्ट हो जाए तब। दोनों ही इंडेक्स अगर गैप डाउन ओपन होते हैं तो फर्स्ट 5 मिनट्स की कैंडल का हाई जब तक ब्रेक नहीं होता तब तक मैं बाइंग करने की कोशिश नहीं करूंगा। और सेल साइड जाने के लिए मैं थोड़े से रिट्रेसमेंट का वेट करूंगा कि सेल साइड जाने के लिए यानी रेड कैंडल बनती है तो फर्स्ट 5 मिनट्स की रेड कैंडल जब तक रिट्रेस करके दोबारा गिरना शुरू नहीं करती मैं सेल करना पसंद नहीं करूंगा। जब भी गैप डाउन ओपनिंग हो फर्स्ट 5 मिनट्स की कैंडल का जैसे ही हाई ब्रेक होने लगे हम बाय साइड जाना पसंद करेंगे। सेम लेवल्स के हिसाब से कल लाइव मार्केट में एनालिसिस करते हैं, तो मिलते हैं कल सुबह 9 बजे। तब तक के लिए enjoy your evening and bye bye.